गाय के दूद का उप्योग करें, भेंस के दूद से चायगाय का दूद थोड़ा महंगा मिलें, तो भी बहुत फाइदा करता है, बिमारियों को दूर भगाता है, अंगरेजी दवाहों से जो रियक्षन और शेहर में जहर फैल गया, वो भी दूद का उप्योग करने से मिटत गोजहरन लेने से गोजहरन वट्टी लेने से वो जहर भी हटता है, किसी प्राणी का मल मुत्र पवित्र नहीं माना जाता है, मनुष्यका हो चायए गदे का हो चायए गोडे का आथिका और प्राणी का, मिले का, कुते का नहीं, खाली गाय का ही मल मुत्र पवित्र माना जा उसमें सुवण शार होते इसलिए गाय के दूद में सुवण शार की पिलाश गाय के मख़न में पिलास गाय के घी में पिलास गाय के गुबर और मुत्र में भी कितानू नाशनी शक्ती उठी